गुद मॉर्णिंग स्टोरेंग, टोड़ी इस आर मैच्स पिरेट और वी आर गोई तो स्टार्ट एक्सराइज 9.1 बच्चो, सो ओपन यूर मैच्स बूक पेज नमबर 168 बच्चो, एक्सराइज 9.1 का कॉशन फर्स्ट है, जो कि हम बूक में रीट कर रहे हैं Find the perimeter of the following figure बच्चो, इसका A नमबर का कॉशन देखीए बच्चो, इसका A नमबर का कॉशन हमें क्या दिया है एक ट्राइंगल दिया है और उसकी तीनो साइट समय D है तो चलिए इसे हम किस तरह से स्टार्व स्टार्व करते हैं तो चलिए बच्चो इसका ए नंबर का कॉश्चन हम सॉल करते हैं इसकी तीनों साइड डी है फाइब सेंटीमेटर है एक साइड एक एट सेंटीमेटर है एक नाइन सेंटीमेटर है तो हमें क्या करना है इस ट्राइंगल का पैरिमेटर निकालना है तो हम इसे किसी तरह से सॉल is equal to sum of all sides, sum of all sides, okay, बच्चो, sum of all sides, so, perimeter of triangle is equal to sum of all sides, तो, पहली side क्या है, बच्चो, 5 cm, प्लस, दूसरी side 8 cm, प्लस, तीसरी side को सी है, 9 cm, ओके, बच्चो, so, answer क्या है, बच्चो, इसका, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, so, क्या है, 22 cm, so, इसका perimeter क्या है, perimeter of triangle is equal to 22 cm, ओके, बच्चो, अब देखिए, अब हम D number का question solve करते हैं, बच्चो, यह जो D number का question है, यह एक irregular shape है, है ना, तो irregular shape का perimeter किस तरह से निकालते हैं, वो मैं आपको समझाती हूँ, तो चलिए, D number का question है, बच्चो करते हैं, D number का question है, perimeter of irregular shape, perimeter of, यह D number का shape hex है, बच्चो है ना, लेकिन, perimeter of, इसे हम irregular shape को बोलेंगे, perimeter of irregular shape is equal to sum of all sides, sum of all sides, okay, बच्चो हूँ, so इसकी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसका क्या है फिर, 2 cm, plus 2 cm, plus 2 cm, plus 2 cm, plus 2 cm, 2 cm, plus 2 cm, so, 12 cm so parameter of irregular shape is equal to answer क्या है 12 cm यह सारे sides की हमें क्या करना है प्लस करना है तो कितना है answer 12 cm ok student so बच्चों मैंने आपको exercise 9.1 के question 1 का A और D नंबर का question solve करके दिया है आपको board पे आपको A, B, C, D, E यह पाचो question आपकी copy में बहुत अच्छे से लिखना है इन्हें solve करना है और इसकी pick हमें group में sign करना है तो चलिए बच्चों आप question number 2 हम book में solve करते हैं ok so student page number 169 पे हमारा question number 2 है find the perimeter of these shapes बच्चों यहाँ पे कुछ shapes दिये है उनका perimeter हमें find करना है take each square to have sides of one centimeter बच्चों इन्होंने हमें बताया है कि यह जो एक square है इसकी जो एक side है यह क्या है one centimeter है ok बच्चों तो देखिए यह किती side है यह one two three four five six seven eight nine ten eleven one twelve thirteen fourteen fifteen fifteen और यह sixteen so बच्चों किते यह मतलब इसकी किती side हुई है sixteen है ना तो एक side one inch की है तो इसका parameter क्या हुआ बच्चों फिर sixteen three centimeter ok बच्चों इसी तरह से अब आपको यह बच्चे हुए three shapes को three shapes का parameter book में ही निकालना है और इस book की pick हमें group में send करना है so बच्चों question number three देखिए find the missing length in these shapes ok बच्चों तो चलिए बच्चों यह question हम board पे solve करते हैं so बच्चों हमारा question क्या है फिर find the missing length in these shapes बच्चों जो ए नंबर का shape दिया है है ना उसके एक साइड missing है है ना तो हमें इसका क्या करना है फिर parameter निकालना है और इसकी जो missing length है वो हमें निकालनी है ok so इसी लिए अब हम सबसे पहले से किसी तरह solve करते हैं मैं आपको समझाती हूँ हाँ parameter is equal to sum of all sides ok sum of all sides okay parameter formula आप देखिए so बच्चो इसका जो all sides कितनी sides 9 cm plus 5 cm plus sorry बच्चो हमें इसका parameter दिया हुआ है तो parameter कितना है 28 है है ना तो इसकी sides को कितनी है 9 cm plus 5 cm plus 5 cm plus एक side missing है बच्चो तो इसे उस side को हम x नाम देंगे ok so 28 is equal to 19 to 19 plus x ok बच्चो अब हमें x को x की कीमत निकालनी है तो हम इस x को इधर लेके जाएंगे है ना और 28 को इधर लाएंगे तो हम क्या होगा 28 में से 90 माइनस हो जाएगा ok बच्चो अब पैरिमीटर दिया हुआ था और हमें एक साइड निकालनी थी ok बच्चो सो बच्चो मैंने इस question का a number का question आपको समझा दिया है अब a और b यह दोनों question आपको आपकी copy में लिखना है इन्हें solve करना है और इसकी peak हमें group में sign करना है यहां पे हमने हमारा यह जो exercise है यह complete किया है बच्चो okay have a nice day today